मैं ऐसा मानता हूँ कि किसी बड़े सुपरस्टार की ज़रूरत है नहीं कि अच्छा कंटेंट बनाने के लिए। आज की तारीख में अगर आपके पास एक ग्रिपिंग स्क्रिप्ट है, बढ़िया एक्टिंग करने वाले एक्टर है, चाहे वो नए हो या पुराने हो, एक्टिंग करना जानते हो, और एक ऐसा डायरेक्टर जो एक्टर से अच्छा काम कराना जानता हो और उस स्क्रिप्ट को जस्टिस करना जानता हो, तो भाई वो कमाल की बन सकती है। और आज मैं एक ऐसी ही वेब सीरीज लेके आया हूँ जिसका नाम है khakee the Bihar chapter season 1, जिसमें टोटल 7 एपिसोड्स है, जिसके हर एक एपिसोड ऑलमोस्ट 40 मिनट से लेके करीब 1 घंटे के, और ये आपको Netflix पर देखने को मिलती है। ये एक बुक पर बेस है जिसका नाम है bihardiaries, जिसे लिखा है आईपीएस ऑफिसर अमित लोढ़ा ने, और ये उनकी ही कहानी है। अच्छा, ऐसे रूमर्स भी है कि Akshay Kumar as IPS officer Amit Lodha हमें इस पर्टिकुलर शो में देखने को मिलने वाले थे, लेकिन अच्छी बात यह है कि उस पर्टिकुलर रोल को यहाँ पर करण टक्कर, जिसको आपने बहुत सारे टीवी शोज में देखा है, तो वो यहाँ पर आईपीएस ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं। और यकीन मानो इतना गजब का, इतना बिलीवेबल परफॉर्मेंस उन्होंने दिया है कि भाई एक सेकंड के लिए भी आपकी नजर करण टक्कर पर से हटेगी नहीं। मैं आपको शो की कहानी बता दूं, कहानी सेट है 2000 में, जहां पर एक ऐसा मोस्ट वांटेड क्रिमिनल बिहार का, जिसका नाम था चंदन महतो, उसे किस तरह से आईपीएस ऑफिसर अमित लोढ़ा ने और उनकी टीम ने पकड़ा था, यानी कि दूसरे ऑफिसर्स ने। ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये पर्टिकुलर शो देखना पड़ेगा। इंडिया में कुछ ऐसे स्टेट्स है जिसमें जो क्राइम रेट्स है वो बहुत ही ज्यादा है, और उनमें से सबसे टॉप में है बिहार। और यकीन मानो इस पर्टिकुलर शो के देखने से पहले मैं बिहार कभी जाना भी नहीं चाहता था, लेकिन अब तो बिल्कुल भी जाना नहीं चाहता हूँ। लेकिन जिस तरीके से आईपीएस ऑफिसर अमित लोढ़ा ने इस पर्टिकुलर केस को या पूरे बिहार के स्टेट में जहां जहां उनकी पोस्टिंग हुई उन्होंने सर्व किया, जो जो चीजें की है वहां के लोगों के लिए, यार सैल्यूट है भाई उस बंदे को। उसके अलावा शो में बिहार में जिस तरीके से क्राइम है वो तो बताया, लेकिन बिहार में कास्टिज्म कितना है, चाहे वो नेता हो या वहां के रहने वाले आम पब्लिक हो, उनके बीच में ऊंची जाति नीची जाति को लेकर जो कॉन्फ्लिक्ट्स है वो भी इस पर्टिकुलर शो में बहुत अच्छी तरह से बता। अगर कैरेक्टर्स की बात करूँ तो यहाँ पर मल्टीपल कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं जिनको बहुत ही अच्छी तरह से लिखा गया। शो की राइटिंग मुझे बहुत अच्छी लगी, काफी ग्रिपिंग स्क्रीन प्ले था। हर एक एपिसोड कब स्टार्ट हो रहा था कब खत्म हो रहा था पता ही नहीं चल रहा था। उसके अलावा शो में अगर ट्विस्ट एंड टर्न्स की बात करूँ तो भाई ये एक चीज है जो मुझे इस शो में देखने का इंटरेस्ट बनाए रख रही थी। खैर अगर एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करो तो भाई आशुतोष राणा हो, अनूप सोनू हो, जतीन सरना हो, करण टक्कर और अविनाश तिवारी हो, जिसने यहाँ पर चंदन महतो का रोल प्ले किया। हर एक एक्टर ने इतना गजब का परफॉर्मेंस किया कि भाई मैं तारीफ करते करते रुक रहा नहीं हूँ। चाहे वो रवि किशन क्यों ना हो, जो, जो कि उसका रोल काफी कम है, लेकिन वो इतने से कम रोल में भी भाई वो जो डायलॉग बोल रहा था ना यार, इतना मजा आ रहा था देख के सीन, बहुत मुझे अच्छा लगा यार। और आशुतोष राणा के लिए तो भाई मैं एक ही चीज बोलूंगा, कलाकार में से कि उनको बड़ा रोल दो या छोटा रोल दो, वो मूवी खत्म होने के बाद या सीरीज खत्म होने के बाद आपको याद जरूर रहेंगे। और आशुतोष राणा का रोल भी ज़्यादा बड़ा तो है नहीं, लेकिन जितना भी है ना उनके जो एक्सप्रेशन थे, मतलब मैं यहाँ पर कर भी नहीं सकता उसका आधा भी। तो कुल मिला के यहाँ पर कोई भी एक्टर आपको शिकायत का मौका देता ही नहीं है। नीरज पांडे फिर से एक बार दिल जीत लिया है उनकी सीरीज से, यकीन मानो यार, मतलब बहुत मजा आया। इसका जो डायरेक्शन किया है वो है भाव धूलिया ने किया है। यार अगेन मैं कुछ नहीं बोल, I am speechless यार। अंडर गाइडेंस में इतना बोलूंगा, शो में अश्लील तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ कुछ बैड वर्ड्स है, कुछ ऐसे लैंग्वेज है जो शायद आपको थोड़ी सी अजीब लगेगी तो अकेले देखना है। लेकिन यस, ये एक ऐसा केस है जो आप सभी लोगों को देखना चाहिए और आपको प्राउड फील होगा हमारे आईपीएस ऑफिसर अमित लोढ़ा और उनकी टीम, यानी कि जो दूसरे ऑफिसर्स थे जो जो जुड़े हुए थे इस पर्टिकुलर केस से, जो शहीद हुए इन सारी चीज़ों, इस वांटेड क्रिमिनल की वजह से। तो यार ये शो जरूर एक बार चेकआउट करना। मैं इस शो को रेटिंग दूंगा डेफिनेटली फोर आउट ऑफ फाइव। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.